Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 20 जनवरी के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। कई बेहतरीन क्वेश्चन इस वीडियो में हम देखेंगे आज और आप लोग अंत तक वीडियो जरूर देखें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। संयुक्त राज्य अमेरिका ने निम्नलिखित में से किस देश को आतंकवाद प्रायोजित देशों की सूची में शामिल किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सीधा आंसर बताते हैं। आंसर है ऑप्शन ए, क्यूबा। ये आप क्यूबा की लोकेशन भी देख सकते हैं, ये एक कैरिबियन कंट्री है। इसकी कैपिटल है हवाना और करेंसी है पेसो। देखिए, कोलंबिया में हाल ही में एक अटैक हुआ था और ये अटैक किया था नेशनल लिबरेशन आर्मी, जिसे ई एल एन बोलते हैं। तो इसके जो रेबल ग्रुप के जो मेंबर हैं, ये एक रेबल ग्रुप है, इसके मेंबर्स कुछ क्यूबा में हैं। तो क्यूबा ने मना कर दिया है कि हम इन मेंबर्स को प्रत्यर्पण नहीं करेंगे, यानी इनका एक्स्ट्राडाइट नहीं करेंगे। तो इसी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स ने इसको फिर से आतंकवाद प्रायोजित देशों में शामिल कर दिया है। आगे बढ़ते हैं। गोवा में इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह के दौरान Indian personality of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मान मिला है विश्वजीत चटर्जी जी को, जो कि एक फिल्म डायरेक्टर और एक्टर हैं। साथ ही बात करें अगर हम इस इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की, तो इसमें बांग्लादेश जो है ये फोकस कंट्री है और ये गोवा में आयोजित किया जा रहा है। साथ ही आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि इसमें जो इंटरनेशनल जूरी है इसको लीड कर रहे हैं पैब्लो सेजार, जो कि अर्जेंटीना के हैं। निम्नलिखित में से किस देश को यूनाइटेड किंगडम द्वारा जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, इंग्लिश में भी पढ़ देते हैं। Which of the following countries has or have been invited by United Kingdom to attend G seven summit in 2021? Correct answer is option D. देखिए, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया, ये तीनों ही जी सेवन मेंबर कंट्रीज नहीं है, लेकिन इन तीनों को आमंत्रित किया गया है इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। जी सेवन के जो भी मेंबर हैं, उनके जो भी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वो इस समिट में पार्टिसिपेट करते हैं। साथ ही आपके लिए भी जानना जरूरी है, देखिए ये आपको मैं न्यूज़ भी दिखा देता हूँ कि apart from India the United Kingdom has also invited leaders from Australia and South Korea amid talk of expanding the grouping to include the three countries as well. साथ ही फ्रेंड्स जल्दी से जी सेवन के बारे में जान लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। देखिए, Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom and United States के जो लीडर हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। साथ ही यूरोपियन यूनियन को भी यहाँ पर रिप्रेजेंट किया जाता है। ये जो है ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1975 में बना था और इसकी जो पहली बैठक हुई थी वो फ्रांस में 1975 में ही हुई थी। इसका मकसद यही है कि energy security, trade, climate change, gender equality, health issues, इन सभी पर चर्चा की जाए। साथ ही आपके लिए भी जानना जरूरी है कि कुछ समय के लिए ये जी एट भी बन गया था जब रशिया ने इसको उन्नीस सौ सत्तानवे में ज्वाइन किया था। लेकिन आपको मालूम होगा कि यूक्रेन का जो क्रीमिया रीजन है उसको रशिया ने अनेक्स कर लिया। उसके बाद 2014 में रशिया को जी सेवन से बाहर कर दिया गया।
साथ ही आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जी सेवन का जो है अपना कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है और ना ही इसका कोई फिक्स्ड हेडक्वार्टर्स है। साथ ही फ्रेंड्स, जो अभी ये 2021 में सबमिट होने जा रही है, ये सैंतालीसवीं सबमिट है, ये आपको याद रखना जरूरी है। और ये देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, अगर आप मेंस देने जा रहे हैं एग्जाम का, बैंक एग्जाम का, तो वहाँ पर अगर क्वेश्चन पूछेगा तो इसी तरह से ऑप्शन में दिया जाएगा, आपको सीधे इंग्लैंड नहीं पूछा जाएगा, इंग्लैंड के चार रीजन दिए जाएंगे और तब उनमें आपको फंसाया जाएगा। तो याद रखना ये इंग्लैंड के कॉर्नवाल रीजन, यहाँ पर ये सबमिट होने वाली है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने 2021 के अध्यक्ष के रूप में नाजत शमीम खान को चुना है, वह किस देश से हैं? तो ये हैं फिजी से। साथ ही आपके लिए भी जानना जरूरी है कि जो United Nation Human Rights Council है, इसका हेडक्वार्टर्स स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है और जो फिजी है, फिजी की कैपिटल है सुवा, और जो ये यूएनएचआरसी है इसमें 47 मेंबर्स हैं। कोविड 19 रिस्पॉन्स टीम में परीक्षण के लिए नीति सलाहकार के रूप में विदुर शर्मा को किसने चयनित किया? तो ये चयन किया है जो बाइडन ने, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। साथ ही आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि हाल ही में गरिमा वर्मा को, जो यूनाइटेड स्टेट्स की फर्स्ट लेडी जिल बाइडन है, इन्होंने अपना डिजिटल डायरेक्टर नियुक्त किया है। जो भी प्रेसिडेंट की वाइफ होती है यूनाइटेड स्टेट्स में, उनको फर्स्ट लेडी बोला जाता है और जो वाइस प्रेसिडेंट की वाइफ होती है उनको सेकंड लेडी बोला जाता है। साथ ही अगर इसी तरह की अपॉइंटमेंट हम देखें तो वनीता गुप्ता, इनको जो बाइडन ने अपना एसोसिएट अटॉर्नी जनरल पिक किया है। साथ ही सुमोना गुहा, इनको डायरेक्टर फॉर साउथ एशिया नियुक्त किया गया है। साथ ही सबरीना सिंह, इनको डिप्टी प्रेस सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है व्हाइट हाउस में। इसी कंप्लीट लिस्ट जितने भी इंडियन अमेरिकन जो बाइडन ने अपनी कैबिनेट में इंक्लूड किए हैं, इसी कंप्लीट लिस्ट मैंने आपको एक वीडियो में भी दी थी, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर भी मैं आपको पोस्ट कर दूंगा। अवीवा इंडिया के सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अमित मलिक को। और साथ ही आपको ये भी जानना जरूरी है कि जो अवीवा है ये एक ब्रिटिश मल्टीनेशनल इंश्योरेंस कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर्स लंदन इन इंग्लैंड में है। आरिफ मोहम्मद खान, जिन्होंने हाल ही में वन स्कूल वन आईएएस कार्यक्रम शुरू किया, किस राज्य के राज्यपाल हैं? तो ये तो आप, आप, आप सभी को मालूम होना चाहिए और आंसर होगा ऑप्शन सी केरला। साथ ही केरला से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केरला के सीएम है पिनरई विजयन, यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, मलयालम यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है और ग्रेट हॉर्नबिल ये जो है केरल और अरुणाचल दोनों की स्टेट बर्ड है। यहाँ के अगर फेमस प्लेसेस देखें तो Shri Padmanabha Swamy temple, Sabarimala Sastha temple, Sivagiri temple, Anamudi mountain, Periyar national park and tiger reserve यहाँ पर काफ़ी फेमस है। साथ ही आपके लिए जानना ये भी जरूरी है कि कुट्टनाड ये फ्रेंड्स यहाँ पर एक रीजन है जो कि अपनी पैडी फील्ड्स के लिए जाना जाता है। और बात करें अगर इसकी खास विशेषता की तो इंडिया में ये लोवेस्ट एल्टीट्यूड वाला क्षेत्र है। साथ ही जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है इसको यहाँ की जो फार्मिंग है, कुट्टनाड की जो फार्मिंग है, इसको globally important agriculture heritage system का टैग दिया हुआ है, यानी जी आई ए एच एस का टैग दिया हुआ है। साथ ही अगर केरल से जुड़े Current Affairs की बात करें तो first solar powered miniature train ये केरला में लॉन्च हुई है। देखिए मिनिएचर ट्रेन का मतलब होता है, मिनिएचर का मतलब यही होता है कि कोई अगर बड़ी कोई चीज़ है तो उसका छोटा स्वरूप, अगर कोई बड़ी ट्रेन है तो उस, अगर हम उसका छोटी ट्रेन कोई बनाना चाहें जिसमें कम डब्बे हों तो उसको मिनिएचर बोलते हैं। साथ ही केरल ने हाल ही में बर्ड फ्लू, जब आप बर्ड फ्लू के जो केसेज आए हैं तो सबसे पहले केरल ने ही इसको स्टेट डिजास्टर डिक्लेयर किया है। साथ ही यूनाइटेड नेशन वुमन और केरल ने मिलकर इंडिया का पहला जेंडर डेटा हब ये केरल में बनने जाएगा। साथ ही केरल जो है फिफ्थ स्टेट बना था जिसने फार्म लॉज के खिलाफ एक रेजोल्यूशन पास किया था। साथ ही Indo Dutch centre of excellence for vegetables flowers ये केरल में ओपन हुआ है। डच का मतलब है नीदरलैंड्स। साथ ही के फोन इसको भी केरल गवर्नमेंट ने हाल ही में शुरू किया है ताकि 8000 से ज़्यादा गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को कनेक्ट किया जा सके। साथ ही केरल ने break the chain mass campaign भी लॉन्च किया था जब कोविड नाइन्टीन की शुरुआत हुई थी, ताकि उसकी जो चेन है वायरस की वो तोड़ी जा सके। साथ ही कर्मी बोट ये भी केरल ने लॉन्च किया है। किस कंपनी ने पैट जेलसिंगर को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ नियुक्त किया है? तो ये किया है इंटेल ने। इंटेल की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स जो है ये Santa Clara Silicon Valley USA में है। देखिए सिलिकॉन वैली जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स में एक जगह है। बेसिकली अगर हम बात करें सिलिकॉन तो आप जानते होंगे, तो सिलिकॉन का यूज़ जो है ये ट्रांजिस्टर और आईसीज इन सब में किया जाता है और इसी तरह की कंपनी जो हाई टेक कंपनीज हैं ये यहाँ पर लोकेटेड है, तो इसीलिए इसको सिलिकॉन वैली बोलते हैं। ठीक है, और बेंगलुरु में भी आपको पता होगा इसी तरह का हब है, एक बहुत बड़ा IT hub है, तो बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोलते हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आप लोगों को ये मालूम भी होगा। साथ ही अगर हम बात करें इनकी पैट जेलसिंगर की, तो ये वी एम वेयर के सीईओ रह चुके हैं और अब इनको इंटेल का सीईओ बनाया गया है। वेटरन्स डे के मौके पर chief of defence staff general Bipin Rawat की ओर से यानी इनके बिहाफ पर सिल्वर सॉल्वर किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है पृथ्वीपाल सिंह को। और आपके लिए भी जानना जरूरी है कि 14 जनवरी को भारत वेटरन्स डे मनाता है। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been awarded the Nelson Mandela World Humanitarian Award? Correct answer is option C Ravi Gaikwad. किसे यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के 2021 ग्लोबल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है?
तो ये फ्रेंड्स जो तीनों हैं इन्हीं ती, इन तीनों को चुना गया है, मिलिंद पंत और एडवर्ड नाइट और किरण मजूमदार शाह। तो जो किरण मजूमदार शाह है ये बायोकॉन की एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन है। मिलिंद पंत ये एमवे के सीईओ है। एडवर्ड नाइट ये नास्डेक के वाइस चेयरमैन हैं। निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 जीता है? Which of the following has won the National Energy Conservation Award 2020? तो ये जीता है वोल्टास ने और ये अवार्ड इनको दिया है मिनिस्ट्री ऑफ पावर की तरफ से। और आर के सिंह ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट है विद इंडिपेंडेंट चार्ज, इनके पास मिनिस्ट्री ऑफ पावर है R K Singh. Micro small and medium enterprises यानी एमएसएमईज के लिए निम्नलिखित में से किसने लिबरलाइज्ड एमएसएमई एईओ पैकेज पेश किया है? तो ये पैकेज पेश किया है Central Board of Indirect Taxes and Customs, GST वगैरह जो भी डिपार्टमेंट है ये सब इसी के अंदर आता है, सीबीआईसी के अंदर। बात करते हैं बाकी ऑप्शंस की, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, सेबी का हेडक्वार्टर्स भी मुंबई में है और सिडबी का हेडक्वार्टर्स है लखनऊ में। जो ये सीबीआईसी है ये फ्रेंड्स डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का पार्ट है और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आती है। अब देख लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार किस देश में बनाया जा रहा है? The global stockpile of the Ebola vaccine is being created in which country? तो ये बनाया जा रहा है स्विट्जरलैंड में। और बात करें अगर इबोला वायरस की, तो फ्रेंड जो ये इबोला वायरस डिजीज है, ईवीडी का मतलब है इबोला वायरस डिजीज। सबसे पहले 1976 में इसके केसेस आए थे दो जगह पर, एक तो साउथ सूडान में और एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Kinshasa is the capital of which country? Democratic Republic of Congo. Pasighat Airport is located in which state? Arunachal Pradesh. Anshi National Park is situated in which state? Karnataka. As per the NSO data, India's real GDP is estimated to contract by what percent in 2020-21? 7.7%. Under Jal Jeevan Mission, India's India aims to provide tap water connection to every rural household by which year? 2024. अब देखते हैं आज के assignment questions. Gitega is the capital of which country? Sheikh ul Alam International Airport is located in which state और UT? Ratapani Wildlife Sanctuary is situated in which state? Name the first country to successfully isolate culture COVID-19 UK strain B117 virus और VUI 2020-21। ये आप याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो यूनाइटेड किंगडम में कोविड नाइन्टीन का स्ट्रेन है इसका नाम क्या दिया गया है, तो दोनों ही ये इसके नाम दिए गए हैं।
Swami Vivekananda founded Ramakrishna Mission in which year? तो फ्रेंड्स, इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी बता आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.